भंवर धाराएं, eddy current, क्या होती है भंवर धाराएं? जब भी हम किसी चालक से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन करते हैं तो उस चालक में जल में उत्पन्न भंवरों के समान, जैसे जल में भंवर आते हैं ना, उस तरह से चक्करदार धाराएं आ जाती है, चक्करदार प्रेरित धाराएं आ जाती है और इन धाराओं को भंवर धाराएं या फोको धाराएं कहते हैं। अब इन भंवर धाराओं के अगर प्रायोगिक प्रदर्शन की बात करें तो जैसा यहाँ एक प्रायोगिक डिमॉन्स्ट्रेशन हमने तैयार किया है कि हमने यहाँ विद्युत चुंबक के ध्रुवखंड लिए हैं एनएस और इसके बीच में ये तांबे की जो है एक प्लेट को हम स्वतंत्रतापूर्वक लटका लेते हैं। ये आयताकार प्लेट है तांबे की और चुंबक के ध्रुवखंडों के बीच ये दोलन करने के लिए स्वतंत्र है, अगर हम इसको दोलन कराना चाहें तो करवा सकते हैं। अब इस विद्युत चुंबक में जब हम धारा नहीं भेजते और उसको दोलन कराते हैं तो ये दोलन करती रहती है, नेचुरली दोलन करती रहती है। और लेकिन जैसे ही हम इस इसमें धारा प्रवाहित करते हैं तो ये धारा प्रवाहित करते ही ये जो तांबे की प्लेट है ये तुरंत रुक जाती है। तो ऐसा क्यों हुआ कि जब हम धारा प्रवाहित नहीं कर रहे थे तब तो ये दोलन कर रही थी, अपना अपने नेचुरल दोलन कर रही थी, लेकिन जैसे ही आपने इसमें धारा प्रवाहित की तो ये रुक गई। उसका कारण क्या है कि जैसे ही हम इस विद्युत इस चुंब विद्युत चुंबक में धारा भेजते हैं तो फिर क्या होता है कि यहाँ पर एन से एस की ओर क्या होता है, एक चुंबकीय क्षेत्र स्थापित हो जाता है और चुंबकीय क्षेत्र में दोलन करती हुई जो तांबे की प्लेट है उससे बद्ध चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है और प्लेट में भंवर धाराएं उत्पन्न हो जाती है। ये भंवर धाराएं प्लेट की गति का विरोध करती है और प्लेट क्या होती है, तुरंत रुक जाती है। तो भंवर धाराओं का प्रायोगिक प्रदर्शन भी हम इसके माध्यम से बता सकते हैं। eddy current या भंवर धाराओं से संबंधित और विद्युत चुंबकीय प्रेरण से संबंधित पूरे चैप्टर्स के वीडियो हमारे इस चैनल पर उपलब्ध है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी बजाएं तो आपको कंटिन्यू ये सारा मिलता रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब भंवर धाराओं से क्या-क्या हानियां हैं। जैसे सबसे बड़ी हानि तो ये है कि भंवर धाराएं जो होती है वो एक्चुअली क्या करती हैं कि भंवर धाराओं के कारण क्या होता है कि जैसे प्रेरण कुंडली है, जनरेटर है, ट्रांसफार्मर है आदि जो विद्युत युक्तियाँ होती है उनके क्रोड जो है वो नर्म लोहे के बने होते हैं। तो फिर ऐसे में क्या होता है कि जब हम यहाँ पर क्या होता है कि जब हम इनका उपयोग करते हैं प्रेरण कुंडली, जनरेटर, ट्रांसफार्मर आदि आदि का, तो इनके क्रोड में भंवर धाराएं उत्पन्न हो जाती है। और भंवर धाराएं क्या करती है कि भंवर धाराएं उत्पन्न होने से क्या होगा, विद्युत ऊर्जा का ऊष्मा ऊर्जा के रूप में अपव्यय होने लगता है। तो ये जो है अपव्यय है, ये एक तरह से लॉस है, एक तरह से हानि है इन भंवर धाराओं के कारण। दूसरा, भंवर धाराएं अवांछित विद्युत चुंबकीय अवमंदन का को उत्पन्न कर सकती है। मतलब हमें विद्युत चुंबकीय अवमंदन की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि भंवर धाराएँ जो है वो अवमंदन प्रभाव दर्शाती है। मतलब चालक की भंवर धाराएँ जो होती है वो चालक की गति या चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन का क्या करती है, विरोध करती है। इसे ही हम चुंबकीय अवमंदन कहते हैं। तो विद्युत चुंबकीय अवमंदन उत्पन्न कर सकती है जो अवांछित हो, मतलब जिसकी हमें ज़रूरत नहीं हो, ऐसा भी कभी-कभी होता है। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है कि इनके कारण उत्पन्न जो अत्यधिक ऊष्मा होती है वो जो कॉइल्स होती है उनके इंसुलेशन को समाप्त कर सकती है, उनके कुचालन को समाप्त कर सकती है, जिससे उनके नष्ट होने का खतरा बना रहता है। अब भंवर धाराओं को कम कैसे करें फिर, जैसे विद्युत ऊर्जा का ऊष्मा ऊर्जा में अपव्यय हो रहा है, तो भंवर धाराओं को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस तरीके से जो ये सॉलिड या ठोस रूप में जो क्रोड होता है उस क्रोड को ऐसे ऐसे अपन हम क्या कर सकते हैं, उसको पटलित बना सकते हैं। तो इस तरीके से ठोस क्रोड के स्थान पर अगर हम पटलित क्रोड का इस्तेमाल करें तो इससे क्रोड का प्रतिरोध बढ़ जाएगा। और याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूं मैं कि प्रतिरोध बढ़ने पर भंवर धाराओं का मान कम हो जाता है। तो जब भंवर धाराओं का मान कम हो जाएगा तो उस भंवर धाराओं से होने वाली जो हानि है, कौन सी हानि, विद्युत ऊर्जा का ऊष्मा ऊर्जा में अपव्यय, वो भी क्या हो जाएगा, उसको भी हम रोक सकेंगे, उसको हम कम कर सकेंगे। पूरी तरह से तो उसको हम समाप्त नहीं कर पाएंगे, परंतु उसको कुछ हद तक हम कम कर पाएंगे। दूसरी जो महत्वपूर्ण जो भंवर धाराओं को कम करने के उपाय वो है कि अभी हमने अपना प्रायोगिक प्रदर्शन में देखा था कि वो तांबे की प्लेट में भंवर धाराएं आ जाती तो वो शीघ्र रुक जाती है। तो हम ऐसे में इन धात्विक प्लेटों के बीच अगर छिद्र या खांचे बना दें तो ये प्रेरित धारा के मार्ग में रुकावट डालेंगे, जिससे वो जो विद्युत चुंबकीय अवमंदन है तुरंत रुकने वाला वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो इस तरीके से हम भंवर धाराओं को कम कर सकते हैं। फिर भंवर धाराओं के अगर उपयोग की बात करें तो एक बहुत महत्वपूर्ण उपयोग है प्रेरण मोटर में, जिसमें क्या करते हैं, देखिए एक बात विशेष रूप से ध्यान रखिएगा आप कि किसी चालक से जो बद्ध जो चुंबकीय फ्लक्स होता है, बहुत महत्वपूर्ण बात मैं बता रहा हूं, वो जो चुंबकीय फ्लक्स है उसमें परिवर्तन दो प्रकार से हम कर सकते हैं। एक तो या तो हम चालक को चुंबकीय क्षेत्र में चलाएं या फिर चालक को हम परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र में रख दें। दो बातें हो सकती है और दोनों ही परिस्थितियों में क्या होगा, दोनों ही परिस्थितियों में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा और प्रेरित धाराएं भंवर धाराएं उत्पन्न होगी। तो क्या क्या कर सकते हैं, दो तरीके हम, या तो हम चालक को चुंबकीय क्षेत्र में चलाएं या चालक को परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र में रख दें। अब प्रेरण मोटर में क्या हुआ, इसमें धातु को एक बेलन को घूमने वाले चुंबकीय क्षेत्र में रखा है, मतलब क्या करा आप, चालक को आपने परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र में रखा, ठीक है। तो अब क्या होगा, बेलन से बद्ध फ्लक्स के मान में परिवर्तन होगा, उसमें प्रेरित धाराएं आएगी और ये प्रेरित धाराएं बेलन और चुंबकीय क्षेत्र की आपेक्षिक गति का विरोध करेगी, जिसके कारण ये स्वयं उत्पन्न हुई लेंज लॉ से हम जानते हैं। तो इसके कारण बेलन भी क्या होगा, घूमने लगेगा।
तो ये है आपका प्रेरण मोटर में, प्रेरण मोटर का सिद्धांत इस पर आधारित है। दूसरा जो भंवर धाराओं का महत्वपूर्ण उपयोग है वो है गतिमापी में, स्पीडोमीटर में। स्पीडोमीटर क्या करता है, वाहन की तात्क्षणिक चाल ये बताता है कि इस समय जो वाहन चल रहा है उसकी गति क्या है। तो इसमें क्या करते हैं, एल्यूमिनियम के ड्रम के अंदर चुंबक होता है जो वाहन की चाल से घूमता रहता है। तो इस ड्रम से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है और उसमें भंवर धाराएं उत्पन्न हो जाती है। अब फिर भंवर धाराएं उत्पन्न हो जाती है तो क्या करते हैं हम कि भंवर धाराओं के उत्पन्न होने के बाद में इन धाराओं को एक अमीटर में भेजते हैं और उस, उसमें जो उत्पन्न विक्षेप होता है वो वाहन की चाल के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। मतलब कुल मिलाकर हम इन भंवर धाराओं की मदद से वाहन की चाल ज्ञात कर सकते हैं। फिर धारा मापी को रुद्ध दोल बनाने में, जैसा कि अभी हमने कहा था कि जो धारा मापी होता है, चल कुंडल धारा मापी जो होता है वो आ, उसकी जो कुंडली होती है वो एल्यूमिनियम के फ्रेम पर तांबे के तार को लपेट कर बनाई जाती है, इंसुलेटेड वायर्स को। तो जब कुंडली चुंबकीय क्षेत्र में विक्षेपित होती है तो फ्रेम में क्या उत्पन्न होती है, भंवर धाराएं होती है जो कुंडली की गति का विरोध करती है। हमें उससे लाभ होता है कि कुंडली जो है बहुत जल्दी सूटेबल पोजीशन में आके क्या होती है, रुक जाती है। चौथा हम बता सकते हैं कि रेलगाड़ियों के चुंबकीय ब्रेक के अंदर इसका यूज़ करते हैं, है ना। विद्युत शक्ति मीटर में भी इसका उपयोग करते हैं, जिसमें एक चमकदार धातु की चकती होती है जो उसमें उत्पन्न भंवर धाराओं के कारण घूर्णन करती है। या धातुओं को पिघलाने में प्रेरण भट्टी में भी इसका उपयोग, उच्च ताप उत्पन्न करके धातुओं को पिघलाने में, मिश्र धातु बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। तो इस तरीके से भंवर धाराओं के जो उपयोग है बहुत महत्वपूर्ण है। धन्यवाद।